हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल विकास 3-1 टैक में तो फ्रेंट्स जैसे कि आपको पता है कि यूट्यूब पर नए-ने अपडेट आते रहते हैं और यह जो नए अपडेट आया है वो आपको मेल के रूप में मिला होगा आपकी इमेल की जरूरत नहीं है इस वीडियो में मैं आपको इसकी complete detail बताने वाला हूँ और अगर आप एक यूट्यूबर है तो आपको यह इमेल को पढ़ना और समझना और जानना इसके बारे में बहुत जादा जरूरी है अगर आप अपनी वीडियो को copyright से बचाना चाते हैं तो पहले अगर आप मेरे चैनल पे नहीं है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ओन करके उसे ओल पे सेट कर लें जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमाद चुकिए हैं अपने मोबाइल फॉन की स्क्रीन के उपर और मैंने वो मेल ओपन के हुआ है जो आपको भी आपकी इमेल आईडी के उपर आया होगा यहां पे लिखा हुआ है उपर learn about copyright on YouTube ठीक है आपको इसमें डरने की कोई ज़ copyright क्या होता है ठीक है जिससे आप कोई अपनी वीडियो में गलती ना करें और आपकी वीडियो के उपर copyright नहां आए यहां पर नीचे लिखा हुआ है आप देख सकते हैं clue up on copyright यहां पर लिखा हुआ है ठीक है नीचे लिखा है when someone makes an original piece of work including YouTube videos they automatically on the copyright ठीक है इसका मतलब है कि जो उसका work होता है उसकी according copyright gives the creator of an original work legal rights in deciding how it's used it also help keep YouTube a positive place for everyone to create and share मतलब copyright gives the creator of an original work creator के original work को जो भी वो करता है copyright उसे legal rights देता है कि आप अपने जो भी आपकी content को use करता है उसे आप copyright दे भी सकते हैं और नहीं भी दे सकते हैं ठीक है और इससे YouTube पर एक positive message भी जाता है कि YouTube पर सब अपना-पना create करते हैं content original content create करेंगे और उसे ही अपनी चैनल के उपर upload करेंगे तो काफी positivity इससे बढ़ती है और यहां पर नीचे लिखा हुआ है आप देख सकते हैं copyright can sound daunting so this playlist is here to help you understand how copyright and content ID works on YouTube तो आपको जैसा कि copyright सुनके ही डर लगता है कि हमारी वी YouTube ने खुद आपको suggest किये हैं तीन tips दी हैं जिनके दोरा आप समझ सकते हैं कि copyright क्या होता है ठीक है सबसे पहली tip है वो है learn what YouTube content ID claims are मतलब यहां पर जो copyright claim होता है और copyright strike होती है दो चीजे होती है तो इसमें पहले वाले option में आपको copyright claim के बारे में बताया है how to manage and dissolve them and get the step-by-step guide on the dispute process मतलब content ID claim का मतलब है content claim आपकी video के उपर जब आता है जब आप किसी और की video अपनी video में use कर लेते हैं तो आपको content claim जो उसका copyright owner होता है जिसकी वो वीडियो होती है वो आपको claim based देता है या फिर आप किसी song को use कर लेते हैं अपनी video के अंदर तो आपकी video में जो song आप यह यूज किया है वो उसका जो copyright owner है उसकी तरफ से आपको copyright claim मिल जाता है copyright claim से आपके channel के ओपर कोई effect नहीं पड़ता बस ये होता है कि आपका channel अगर monetize है उससे आप earning कर रहे हैं और आपके किसी वीडियो पर copyright claim आ गया है तो उससे आप earning नहीं कर पाएंगे मतलब earning तो होगी उससे जितनी भी earning होगी वो सारी उस copyright owner को जाएगी जिसकी आपने song use किया है जिसके आपने वीडियो में part use किया है उसको जाएगी ठीक है उस song वाले owner को जाएगी तो यह आपको सीखने की जरूरत है कि आपको किसी के भी song को use नहीं करना है जिससे copyright claim आए आपकी वीडियो के अंदर second tip है वो है see which of your video have copyright strike and how you can filter your videos to address them इसमें लिखा है कि अगर आपके किसी वीडियो के उपर copyright strike आ जाती है तो आप उसे कैसे filter करेंगे अपनी वीडियो को उसके लिए आप क्या कर सकते हैं जैसे मान लिजए आपकी ने किसी का content use किया और उसने आपको copyright strike दे दी YouTube पे तो आप उ channel delete भी हो सकता है तो आपको यह हमेशा ध्यान रखना है कि आपको किसी और का content use नहीं करना अपना original content बनाना है उसके बाद है तीसरी टिप है understand what kind of content you can and cannot post on YouTube along with answer to common questions from fellow creators तो इसका मतलब है कि आपको किस तरीके का content बनाना चाहिए और किस तरीके का content YouTube पर post करना चाहिए किस तरी बहुत ज़्यादा जरूरी है आपको किसी और का content use नहीं करना अपना खुद का original content ही आपको बनाना है और वो YouTube पर डालना है तब यह आपका channel भी grow होगा आपको यह और आप copyright से भी बच पाएंगे आपके channel पे कोई भी copyright नहीं आएगा अगर आप खुद का original content बनाएंगे ठी कर सकते हैं ठीक है तो यह तीनों टिप्स हैं जो आपको follow करनी हैं तो आपके वीडियो पर copyright नहीं आएगा आपको हमेशा ध्यान रखने अपना original content ही बनाएं तो अपने देखा कि इस वीडियो में मैंने जो आपको यह information दी यह आपके लिए कितनी जादा useful है अगर आप अप कैसे बस सकते हैं आपको इसके बारे में जानना बहुत ज्यादा जरूरी है अगर आप एक यूट्यूबर है तो अगर इस वीडियो से रिलेटिट फिर भी कोई question है कोई query आ रहे है आपके मैंड में तो आप मुझे नीचे comment section में comment करके पूश सकते हैं और अगर आपको थैंक यू